जी गाइस, तो मैंने आप लोगों को समझाया कि what is a set, मैंने आपको सिंबल्स पढ़ाए, उसको लिखने की टाइप्स यानी कि किन किन तरीकों से आप किसी set को लिख सकते हैं ये पढ़ाया, और उसके बाद हम लोगों ने ये पढ़ा that finite set क्या है, इनफाइनाइट set क्या है, इक्विवेलेंट और इक्वल set, हम ये सब टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग ये डिस्कस करेंगे that what is a subset of a set, okay, और हम उसके साथ सारे topics proper subset, improper subset और power set, ये सारे टॉपिक्स आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब आप नेक्स्ट वीडियो में एजुकेशनल, अ, अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और इस वीडियो को थम्स अप देना ना भूलें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूं कि टॉपिक को अगर आपने समझना है तो आप उस टॉपिक के मतलब को समझ लीजिए। इस टॉपिक का नाम है subset, और subset का मतलब क्या है? The part of a set, मतलब set का एक हिस्सा, ठीक है। इसको समझने से पहले मैं आपको एक, अ, पैटर्न समझाता हूं कि set की कंस्ट्रक्शन किस तरह होती है, ठीक है। तो मैं एक set मान लेता हूं बी, ठीक है, और इसके अंदर मैं एलिमेंट्स ले लेता हूं तीन, ठीक है, which are colours red, green and blue, ठीक है, वेल डिफाइंड है। देखिए ये कंडीशन याद रखिए, क्या है एलिमेंट्स वेल डिफाइंड। और मैं लिख लेता हूं आर से रेड, ठीक है, जी से ग्रीन और बी से ब्लू का। So red, green and blue, ठीक है जी। तो ये मेरे पास एक set मैंने ले लिया। अब लॉजिक समझिएगा, ठीक है, लॉजिक समझिएगा। अगर मैं आपको ये कहूं कि you have to select a colour और कलर्स, तो आप शुरू किधर करेंगे, कंडीशंस क्या है? हो सकता है आप एक भी कलर चूज ना करें, ठीक है, हो सकता है आप एक कलर तीनों में से कोई एक चूज करें, हो सकता है कि आप दो कलर्स चूज करें, और हो सकता है कि आप तीन कलर्स चूज करें। तो अगर हम इसकी पॉसिबिलिटीज बनाना चाहें, ठीक है, सेट्स की फॉर्म में, तो किस तरह बनाएंगे? पहली पॉसिबिलिटी क्या है कि आप कोई भी कलर सेलेक्ट ना करें। तो अगर इसको मैं सेट्स की लैंग्वेज में लिखूंगा तो मैं कैसे लिखूंगा, फाई या फिर नल set, यानी कि लिखने का एक और तरीका ये भी है। तो इन दोनों में से कोई एक तरीके से मैं लिख दूंगा, ठीक है। सेकंड कंडीशन इज what, आप कोई एक कलर इनमें से सेलेक्ट करें। इट कैन बी, देखिए पॉसिबिलिटीज है ना, हो सकता है आप रेड कलर चूज करें, हो सकता है आप ग्रीन कलर चूज करें, या फिर आप हो सकता है कौन सा कलर चूज करें, ब्लू कलर चूज करें, ठीक है। ये तीनों कंडीशंस भी आपके पास है। इसके बाद हो सकता है आप दो कलर चूज कर लेना, it can be a red and green, It can be a red and blue and it also can be green and blue. ठीक है जी, समझाने की बात क्या है, आप ये भी तो कह सकते थे सर मैं ग्रीन और रेड भी चूज कर सकता हूँ। देखिए इट मीन सेम, क्योंकि हम लोग ये बात पढ़ चुके हैं जब आपने लास्ट वीडियो में इक्वल सेट्स को डिस्कस किया था। अगर मैं एक लिखता हूँ, एक set है ए कॉमा बी, ठीक है जी, और एक और set है which is B comma A, तो ये क्या बताइए आपस में इक्वल है? जी हाँ, ये इक्वल है। क्यों? हमने ये इक्वल सेट्स की कंडीशन में पढ़ा था कि एलिमेंट सेम होने चाहिए। देखिए ए कॉमा बी और बी कॉमा एस, एलिमेंट सेम है और एलिमेंट्स के नंबर भी सेम है, दो दो एलिमेंट्स हैं दोनों set में। तो इससे हमें एक बात पता लगती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सेट्स के अंदर हमारे पास ऑर्डर मैटर नहीं करता। तो अगर मैंने subset में रेड और ग्रीन ले लिया है तो मुझे ग्रीन और रेड लेने की जरूरत नहीं है। इस वजह से यही तीन पॉसिबिलिटीज बनेंगी, इसके अलावा दो कलर चूज करने की कोई और पॉसिबिलिटी नहीं बन सकती। The last choice is what, कि आप तीनों कलर चूज कर लें, है ना, at the same time red, green and blue. ठीक है, तीनों कलर्स आप एक साथ चूज कर लें। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आ रहा होगा। देखिए मैंने क्या किया, एक set लिया जिसमें मैंने तीन एलिमेंट्स ले लिए और मैंने उसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की कि जब मैंने ये set बनाया तो पहले तो मैंने एक एम्प्टी set लिया, है ना, उसके बाद मैंने इन तीनों में से, जाहिर सी बात है हो सकता है मैंने पहले रेड एलिमेंट लिया हो या ब्लू या फिर ग्रीन, ठीक है। उसके बाद अगर मैंने रेड लिया था तो फिर हो सकता है मैंने ग्रीन लिया हो और या फिर ब्लू लिया हो, या फिर मैंने ग्रीन लेके फिर ब्लू लिया हो। इस तरीके की ये सारी पॉसिबिलिटीज हैं। और फिर आखिरी एलिमेंट भी मैंने ले लिया। इस तरीके से आप किसी भी set के सबसेट्स बना सकते हैं। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा कि आपने किसी भी set के सबसेट्स बनाने किस तरह हैं। इसको मैं एक और भी अभी इसके बाद एक और example भी लेके आपको समझाऊंगा। बात समझ में आई है आपको कि सबसेट्स किस तरह बनाने हैं, ठीक है। अब, अब इसकी डेफिनेशन पे आ जाते हैं कि आप subset की डेफिनेशन क्या बनाएंगे, ठीक है। तो जनरली अगर हम def-, set, subset को डिफाइन करें तो आप किस तरह करेंगे। मैंने इस set का नाम लिख लिया था बी, ठीक है, और इनमें से आप कोई भी set ले लीजिए। मैं मान लेता हूं कि मैंने उसका नाम लिख लिया set A, let it be this one, ठीक है, मैं इसका नाम लिख लेता हूं ए। तो अगर मैं डेफिनेशन में इसको डिस्क्राइब करना चाहूं तो अपने वर्ड्स में किस तरह लिखूंगा, if, if, if every element, if every element of set A, of set A is in set B, then it is called what? It is called the subset of a set B. अगर A के सारे एलिमेंट B के अंदर मौजूद हैं तो हम क्या कहेंगे? That A is a subset of B. देखिए ए के अंदर रेड और ग्रीन यानी आर और जी मौजूद है, और आप देखिए बी के अंदर आर जी मौजूद है, तो आप ये कह सकते हैं that A is a subset of set B. बहुत ही आसान है। डेफिनेशन क्या कहती है? If every element of set A is in set B then it is called the subset of set B. तो यहां पर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। लिखेंगे किस तरह? Mathematically it is written as A is a subset of set B. This is the symbol which represent the subset. This symbol is the representation of the subset. जैसे मैंने आपको बताया हम वर्ड्स में नहीं लिखते, हम सिंबल यूज करते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। Subsets को लिखने के लिए हम ये रिप्रेजेंटेशन यानी कि सिंबल यूज करते हैं। Then we have the concept of proper and improper subset. ठीक है, proper और improper subset. अब आपके पास ये सारे subsets हैं, इनमें proper subsets कौन से हैं और improper subset कौन सा है, ये एक सवाल है। तो देखिए हम proper subset किसको कहते हैं और improper subset कहते हैं, किसको कहते हैं। आपने यहां पर एक बात नोट डाउन की हो अगर तो, तो इन सारे subsets में एक चीज है विच इज यूनिक, कि ये पहले subset से लेके इस subset से लेके और यहां तक देखिए ये सारे सेट्स क्या है, these are not equal to, these are not equal to B, these are not equal to B. देखिए बी के अंदर तीन एलिमेंट्स हैं और इन सब के अंदर या तो नल सेट है या एक एक एलिमेंट है या दो एलिमेंट्स हैं। तीन एलिमेंट किसी भी set में इस फर्स्ट से लेके सेवन तक कोई, कोई भी ऐसा subset नहीं है जिसके अंदर तीन एलिमेंट्स मौजूद हों। तो इसका मतलब ऐसा subset, हमारे पास दो तरह के subsets हैं, जो एक वो जो set के बराबर नहीं है, that is called the proper subset, और ऐसा set यानी कि देखिए आखिरी जो subset है, इधर आप नोट डाउन कीजिए this set is equal to this set, है ना। देखिए तीन एलिमेंट्स, तीन एलिमेंट्स, सेम एलिमेंट्स हैं, आर आर जी जी और बी बी, रेड ग्रीन ब्लू, तीनों सेट्स, दोनों सेट्स के अंदर मौजूद हैं। तो this is what, this is equal to B. तो मतलब जब आप subset बनाएंगे तो दो तरह के subset बनेंगे, एक ऐसा subset होगा जो कि उस set के equal होगा और बाकी ऐसे subsets होंगे जो set के equal नहीं होंगे। तो ऐसे subsets, एक set के ऐसे subset जो उसके बराबर नहीं हो, those are called proper subsets, और ऐसे subset जो कि उस set के बराबर हो, that is called the improper subset. यहां पर फ्रॉम दिस set फाइव से लेके यहां तक ये जो आपके पास जी ब्लू जी बी बना है, ग्रीन और ब्लू, ये सारे क्या है, improper subset हैं। मतलब proper subset की डेफिनेशन अगर हम बनाना चाहें तो हम क्या बना सकते हैं, इफ ए इज यार if set A is a subset of set B, अगर set A जो है वो set B का क्या है, subset है, and A is not equal to B, ठीक है। ए क्या होना चाहिए, set A subset होना चाहिए set B का, और ए दो, ए और बी बराबर नहीं है, then it is called proper subset. Proper subset लिखते किस तरह है, सेम सिंबल है subset की तरह, बट इफ, सॉरी ये लाइन नहीं आनी, ठीक है, proper subset, and if A is equals to B then it is called the improper subset. लिखते किस तरह है, improper subset, ठीक है जी। तो समझ में क्या आया, जो हम subsets बनाते हैं ना, इसके अंदर हमारे पास subsets के अंदर दो टाइप्स होती हैं subsets की। एक तो ऐसे subset हैं जो कि set के बराबर नहीं होते, जो कि ये सारे मैंने आपको समझाए, ठीक है, these are called what, these are called the proper subsets. ऐसे subset जो कि बराबर नहीं हो उस set के, तो हम ऐसे subset को क्या कहते हैं, proper subset, जिसको लिखने का अंदाज ये है, सिंबल ये यूज होता है। और ऐसे subset जो कि उस set के equal हों, दो subsets are called what, the improper subset, which is this one in the example, ठीक है। तो these are, this is what proper and improper subset is. The next thing is what, and that is the power set. Power set किस तरह बनता है, देखिए power set की डेफिनेशन बहुत ही आसान और बहुत ही simple है। ऐसा set जिसके अंदर आप सारे subsets किसी set के रख दीजिए। फॉर example डेफिनेशन क्या कहती है, a set of, of all possible subsets, of all possible subsets, subsets of set B, ठीक है। ऐसा set जिसके अंदर सारे पॉसिबल subsets अगर हम किसी set के रख दें, that is called what, that is called the power set. लिखते किस तरह है, पी ऑफ बी, ठीक है। अब इसकी मैं एक और example समझाता हूं और subsets बनाने की रिवीजन भी हो जाएगी। तो चलिए हम एक ऐसा set ले लेते हैं जिसके हम subsets भी बनाएं, और जब subset बनाएंगे तो ऑफकोर्स power set भी बनाना आपको आ जाएगा, क्योंकि उन subsets को ही अगर हम एक set में रख दें that is called the power set. तो चलिए इसकी एक example कर लेते हैं। हम ले लेंगे इस बार चार एलिमेंट्स या तीन एलिमेंट्स ले लेते हैं, बट एलिमेंट्स को चेंज कर लेते हैं ताकि subsets की आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए और आपको बात समझ में आ जाए कि subsets बनाने किस तरह हैं। So taking a sub, taking a set, let it be C. तो सी के अंदर मैं लिख लेता हूं एलिमेंट्स वन, टू और थ्री, ठीक है। simple सी example ली है मैंने। अब इसके आप subsets बनाइए। पहला subset इसका क्या बने, अच्छा इसका power set मैं डायरेक्टली बना रहा हूं, तो पी ऑफ सी लिखा जाएगा, है ना, power set. और इसके अंदर मैं क्या करूंगा, सारे इसके subsets लिख दूंगा। पहला subset क्या बनेगा इसका, पहला subset बनेगा फाइव। दूसरा subset मेरे पास क्या बनेगा इसका, सिंगल एलिमेंट्स क्या है, पहला सिंगल एलिमेंट है वन, दूसरा सिंगल एलिमेंट क्या है टू, तीसरा सिंगल एलिमेंट मेरे पास क्या है? थ्री। ओके, सिंगल एलिमेंट्स के बाद मैं पेयर्स बनाऊंगा। पेयर्स कौन कौन से बन सकते हैं? देखिए one two, one three and two three. ठीक है जी, कौन कौन से पेयर्स बन सकते हैं? वन टू, दूसरा पेयर क्या बन सकता है? वन थ्री, और तीसरा पेयर क्या बनेगा हमारे पास? It is two three. Clear? और दो दो एलिमेंट्स के पेयर बनाने के बाद हमारे पास आखिरी एक ही पॉसिबिलिटी बनती है, वो क्या है? उस पूरे set का। set को आप लिख दीजिए तीन चॉइसेस, यानी कि it will be a one comma two comma three. ठीक है, आपने क्या किया, एक set के सारे subsets को एक set में क्लोज कर दिया। देखिए सारे subsets मैंने इस set के एक set में लिख दिए। That is called what? That is called the power set of that set basically. तो power set क्या है? A set of all possible subsets of a set. एक set के जितने भी पॉसिबल subsets हैं वो आप एक set के अंदर लिख दिए। That is called the power set for that set. तो ये आपको लॉजिक समझ में आई, ठीक है। अब मैं आपको ये समझाता हूं कि आपको किस तरह पता लगेगा कि किसी set के कितने subset बनने हैं, है ना। You don't have, uh, the definite number. अगर आपसे कोई बोले कि भाई बताइए एक set के अंदर सात एलिमेंट्स मौजूद हैं तो उसके subsets कितने बनेंगे, तो you don't know. तो इसकी मैं आपको लॉजिक समझाता हूं। अब इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं एक, अ, set ले लेता हूं जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक एलिमेंट है। For example let it be A, और इसका एलिमेंट है जेड, ठीक है जी। और इसके बाद मैं एक और एलिमेंट ले लेता हूँ, set ले लेता हूँ which is B, और इसके अंदर मेरे पास एलिमेंट्स हैं वन और ए, ठीक है जी। तो अब एक एलिमेंट के subset, एक ऐसा set जिसके अंदर सिर्फ एक एलिमेंट है उसके कितने subset बनते हैं, और अगर एक ऐसा set है जिसके अंदर दो एलिमेंट्स हैं उसके कितने subset बनेंगे, और यहाँ पर तीन एलिमेंट्स का मैंने एक set लिया था उसके कितने subset बने। इन सबसे एक लॉजिक हम बना लेते हैं। देखिए इस set के अंदर एक एलिमेंट है, इसके subset बना लेते हैं। पहला subset क्या बनेगा, फाइव, है ना, और दूसरा subset सिंगल एलिमेंट्स है ही एक एलिमेंट, तो क्या बन जाएगा, जेड, ठीक है। तो इसके ए के subsets कितने बने, दो। इसके बाद आ जाइए आप बी पे। बी के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, वन और ए। तो अब आप इसके subset बनाइए। पहला subset क्या बनेगा इसका, फाइव। दूसरा subset क्या बनेगा आपके पास, सिंगल एलिमेंट्स, यानी कि वन आ जाएगा पहले, और दूसरा सिंगल एलिमेंट्स में कौन सा है, ए है, ओके। इसके बाद आखिरी जो इसमें subset बनेगा वो आप पेयर बनाएंगे और है ही दो एलिमेंट्स, तो आखिरी जो इसका subset बनेगा it will be one comma A, okay. तो अब आप एक लॉजिक देखिए, एक अगर मेरे पास एलिमेंट मौजूद था तो मेरे subsets कितने बने, दो बने, ठीक है। अगर मेरे पास दो एलिमेंट्स का set मौजूद था तो उसके subset कितने बने, चार बने। देखिए एक दो तीन और चार एलिमेंट्स, चार subset बने। अगर मेरे पास तीन एलिमेंट्स का subset, तीन एलिमेंट्स का set था तो उसके मेरे पास subsets कितने बने? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ subsets बने, ठीक है। तो अब आप यहां पर एक बात नोटिस कीजिए that this is gradually increasing. अगर मैं बोलूं एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स मेरे पास मौजूद है तो इसके subset कितने बनेंगे? It is increasing two to the power n. देखिए टू की power वन कितनी है, टू की power वन कितनी है? टू। टू की power टू यानी कि फोर, टू की power थ्री एट। तो मतलब जितने एलिमेंट्स मौजूद हैं, ठीक है, उसको आप टू की power से रेस कर दीजिए, ठीक है। फॉर्मूला क्या बनेगा? एन एलिमेंट्स के लिए आपके subset कितने बनेंगे? Two to the power n. मतलब अगर आपके पास एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स मौजूद हैं तो आपके पास उसके subset कितने बनेंगे sir? Two to the power n. समझा देता हूं किस तरह। फॉर example डायरेक्टली दे दिया आपको, उसने बोला कि आपके पास number of elements in a set वो है, अ, सेवन नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब आप उसके subset बनाना चाहें तो बहुत सारे बनेंगे, लेकिन अगर वो ये पूछ ले कि नंबर ऑफ subsets क्या कितने बनेंगे तो आप इजीली बता सकते हैं। Number of elements in set A वो बराबर बोल देता है सेवन। तो आप क्या करेंगे, subsets कितने बनेंगे इसके? टू टू द power सेवन। जैसे मैंने आपको लॉजिक समझाई, इसको सिंप्लीफाई कीजिए। देखिए two times two times two times two times two and times two, एक दो तीन चार पाँच छः और एक और बार टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है जी। तो अब आप इसको सिंप्लीफाई कीजिए, देखिए two to the four, four to the eight और two to the four, four to the eight, तो it will be like eight multiplied by eight multiplied by two, जो कि बहुत ही आसान है। देखिए eight eight the what, it is sixty four, ठीक है, और sixty four multiplied by two is what, it is one hundred and twenty eight, I think so, yes one hundred and twenty eight. तो अब आप एक सौ अट्ठाईस subset तो बनाने से रहे, बट यू कैन टेल, आप बता सकते हैं कि सर अगर एक set के अंदर सात एलिमेंट्स हैं तो उसके subsets कितने बनेंगे, एक सौ अट्ठाईस subset बनेंगे। इसी तरह जितने भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स मौजूद हों आप उसकी टू को एक्सपोनेंट में, उसके टू के एक्सपोनेंट में रख के नंबर ऑफ एलिमेंट्स मालूम कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपकी आज की वीडियो समझ में आई होगी। हमने आज ये समझा कि subset किस तरह बनाते हैं, proper और improper subset क्या है और किस तरह लिखे जाते हैं, किस तरह सिंबल उनका रिप्रेजेंट किया जाता है, और what is the formula to find out that how many subsets can be formed from a set. तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो समझ में आई हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपने सवालात लिखना ना भूलें। आपका अपना Ahmad Khan from the channel Tutor and Mentor signing off. Thank you, खुदा हाफिज।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock.